नमस्कार, news18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का। आज बात होगी सीएम मोहन के उस बयान की जिसमें उन्होंने कांग्रेस को बेशर्म बताया है। दरअसल लगातार श्री राम के नाम पर कांग्रेस की ओर से बयान आ रहे हैं, जिसके बाद मुख्यमंत्री का ये पलटवार देखने को मिला है।
लेकिन ये कांग्रेस के बेशरम लोग भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा का न्योता भी ठुकराया है।
जय श्री राम बोलो और भूखे मर जाओ।
तो लोकसभा चुनाव के लिए बस तारीखों का ऐलान होना बाकी है, लेकिन माहौल सियासी जो है वो गरमाया हुआ है। राहुल गांधी मध्य प्रदेश में भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। उनके बयान के बाद मध्य प्रदेश की सियासत गरमा गई है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने कांग्रेस को बेशर्म बता दिया। कहा कि कांग्रेस ने राम मंदिर का निमंत्रण ठुकराया। कांग्रेस के इतने बड़े बेशर्म लोग जिन्होंने करोड़ों हिंदुओं और सर्व समाज की भावनाओं का अपमान किया, इन अभागों ने भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण भी ठुकराया है। इनका भला कैसे होगा? आइए सुनते हैं।
लेकिन ये कांग्रेस के बेशरम लोग जिनने इतने बड़े हिंदू समाज की भावना का, और केवल हिंदू ने, मैं बधाई देना चाहूंगा, भगवान राम के मंदिर का शिलान्यास हुआ, लोकार्पण हुआ, क्या हिंदू क्या मुसलमान क्या ईसाई और कोई समाज, पूरा देश एकजुटता के साथ खड़ा रहा। हम सब वो गौरवशाली पल को भूल नहीं सकते हैं। 22 जनवरी का वो दिन, लेकिन इन अभावों ने भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा का न्योता भी ठुकराया है।
तो सीएम के बयान के बाद कांग्रेस ने पलटवार किया है। कांग्रेस का कहना है कि सीएम मोहन उतने गंभीर नहीं है जितने वो लगते हैं। उधर बीजेपी ने कहा कि कांग्रेस हमें मर्यादा सिखाने की कोशिश ना करे। जो कहा है सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने वो सोच समझकर ही कहा होगा।
राहुल गांधी जी पूरे देश के अंदर सम्मान्य नेता हैं। आप एक प्रदेश के अंदर अभी अभी नए नए नेता बने हैं, इस तरह से उनके प्रति इस तरह से आप शब्दों का प्रयोग करना, आप मैं समझता हूं कि सूरज को धूल फेंकने की बजाय खुद पर ही गिर रही होगी और ये उनको सोचना चाहिए कि कम से कम मुख्यमंत्री की गरिमा को बनाए रखें।
मर्यादा सिखाने का काम कांग्रेस तो कम से कम बिल्कुल न करे। रही बात तो मध्य प्रदेश में जो कुछ congress party और राहुल गांधी जी का विषय हम सबके ध्यान में आता है, क्या बोलते हैं, विषय से कोई उनका संबंध नहीं होता, कुछ बोलते हैं, इसलिए ये उनका विषय भारतीय जनता पार्टी अपने अनुशासन के साथ काम करती है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने कोई अगर विषय कहा है तो निश्चित रूप से सोच विचार करके कहा।
तो कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव से पहले श्री राम पर सियासत गर्म है। कांग्रेस राम से दूरी बना रही है क्योंकि कांग्रेस का राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाने का दाव उल्टा पड़ता नजर आ रहा है, जिस रफ्तार से कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता पार्टी को छोड़ रहे हैं। वहीं बीजेपी इसे भुनाने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली है। महाडिबेट के सवाल लेकिन आज क्या होंगे, उन सवालों पर एक बार डालते हैं नजर। बड़ी स्क्रीन पर आपको दिखेंगे चुनावी सियासत श्री राम के सहारे क्यों हो रही है राजनीति, यह है महाडिबेट का आज का पहला सवाल। दूसरा सवाल क्या है, राम मंदिर से दूरी कांग्रेस की आखिरकार क्या है मजबूरी, इस पर आज हम करेंगे चर्चा। तीसरा सवाल क्या है, आइए वो भी देख लेते हैं। बयान पर बयान कांग्रेस को क्या पड़ेगा भारी, ये है वो सवाल जिनके इर्द गिर्द आज रहेगी मध्य प्रदेश की महाडिबेट। खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। हमारे साथ जुड़ चुके हैं बीजेपी प्रवक्ता हैं सनवर पटेल, सत्यप्रकाश शर्मा हैं, डॉक्टर शर्मा वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं यश भारतीय जी, और साथ ही राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं युवराज पोखरना। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मेहमानों का, और मेहमानों को बड़ी स्क्रीन पर दिखा दीजिए एक साथ जी, सब नजर आ रहे हैं। और कांग्रेस के प्रवक्ता भी उम्मीद करते हैं कि जल्दी ज्वाइन करेंगे हमें, लेकिन यहां मैं यश भारती जी आपके साथ ही चर्चा की शुरुआत कर देती हूं। अब क्योंकि चुनाव का मौसम है, बयान, तीखे बयान हर पार्टी के नेता की ओर से दिए जा रहे हैं, और एक तरफ राहुल गांधी कुछ कहते हैं तो सियासत गर्मा जाती है, बयान पर बयान, बयान पर बयान, सिर्फ सियासत क्या इन्हीं बयानों के इर्द गिर्द घूमेगी?
नहीं, देखिए, शुरुआत कौन कर रहा है। जब सवाल करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी सत्ता में रहते, सरकार में रहते हुए जो उनको जवाब देना चाहिए कि जो योजनाएं हैं, जो बातें हैं, जो विपक्ष उठा रहा है उस पर क्या बात हो रही। जब विपक्ष कह रहा है जातीय जनगणना की बात, समाजवादी पार्टी तमाम लंबे समय से बात करते रही है। हमारे आराध्य पुरुष डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जी संसोपाने बांदी घाट पिछड़े पावे 100 में 60 की बात कह चुके हैं। बाबू जगदेव कुशवाहा जी बात कह चुके हैं कि 100 में 90 शोषित है, 90 भाग हमारा है। तो हमारी वो लड़ाई है जो पिछड़े शोषित वंचित है। जातीय जनगणना की बात इसीलिए हम लोग करते हैं कि जातीय जनगणना जब होगी तो जाति के आधार पर उनकी शैक्षणिक स्थिति क्या है, उनकी आर्थिक स्थिति क्या है, उनकी सामाजिक स्थिति क्या है, वो बेहतरी के साथ सामने आएगी और उन योजनाओं के माध्यम से समाज आगे बढ़ेगा, प्रदेश आगे बढ़ेगा, देश आगे बढ़ेगा और जो पिछड़े हैं, शोषित हैं, वंचित हैं, वो भी मुख्य धारा में आएंगे। देखिए, बड़ा मजाकिया बात है ये कि कितना मजाक हो रहा है देश के नागरिकों के साथ में कि 90% जो लोग हैं उनको एबनॉर्मल माना जाता है और 10% जो लोग हैं उन्हें नॉर्मल माना जाता है, यानी सामान्य माना जाता है। तो 10% जो नॉर्मल हैं वो किस आधार पर नॉर्मल हैं, कैसे सामान्य हैं, ये बात भी तो होनी चाहिए ना। जातीय जनगणना होगी तो स्पष्ट होगा कि जिनको एबनॉर्मल रखा गया है, क्यों रखा गया है, शैक्षणिक आधार पे, सामाजिक आधार पे, जात के आधार पे, आर्थिक आधार पे, उनको मुख्य धारा में लाने की बात होगी।
देखिए, अक्टूबर में एक विज्ञापन निकलता है मध्य प्रदेश में, जो नए मेडिकल कॉलेजेस बन रहे हैं या जो और विश्वविद्यालय बन रहे हैं उसमें डीन की नौकरी के लिए 18 पद निकाले जाते हैं। अक्टूबर में जब निकालते हैं तो केवल 2 लोगों के लिए सामान्य के लिए निकलता है और 2 ही ओबीसी के लिए निकलता है। सरकार बदलती है मोहन यादव जी के नेतृत्व में, फिर 6 फरवरी को वही विज्ञापन उसी चीज के लिए निकलता है, 18 में से 12 सामान्य वर्ग के लिए हो जाता है और ओबीसी की जो 2 वैकेंसी थी वो भी खत्म कर दी जाती है। तो हम यही बात कर रहे हैं कि आरक्षण खत्म किया जा रहा है, संविधान की मूल भावना के साथ छेड़छाड़ की जा रही है। अभी जबलपुर हाईकोर्ट ने बड़ी स्थिति स्पष्ट कर दी कि हमने 27% आरक्षण पर कोई रोक नहीं लगाई। क्यों मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार लगातार 27% ओबीसी के आरक्षण को रोकने का काम कर रही है?
ठीक है।
ये कुछ चंद उदाहरण मैंने बताए। इस पे बात क्यों नहीं करती सरकार कि हमसे गलती हुई, माफी मांगे पिछड़े समाज से, ओबीसी समाज से, अब हम सुधार करेंगे।
आप यश भारतीय जी, भूपेंद्र गुप्ता जी भी जुड़ गए हमारे साथ।
केवल मुखाटे दिखा देना कि हमने उमा भारती जी को बना दिया, बाबूलाल गौर जी को बना दिया, शिवराज जी को बना दिया, मोहन जी को बना दिया।
भूपेंद्र जी स्वागत है आपका। ठीक है, ठीक है यश भारती जी, अब मैं सीधा आ रही हूं आप सनवर पटेल जी आपके पास। क्यों राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम ठुकराया कांग्रेस ने? कांग्रेस के पास अपनी दलील है, पार्टी के कार्यकर्ता नेता छोड़ रहे हैं, कांग्रेस कह रही है जाने दीजिए, तो फिर बेशर्म क्यों कहा गया है कांग्रेसियों को?
<laughs> देखिए अपर्णा जी, जिस प्रकार से इस पूरे काम में कांग्रेस की भूमिका रही है वो पूरे देश की जनता के सामने है, मध्य प्रदेश की जनता के सामने भी है। जिस प्रकार से मंदिर आंदोलन में इनकी भूमिका रही, जिस प्रकार से इन्होंने उसका विरोध किया, जिस प्रकार से गोली चलाने वालों के साथ कांग्रेस खड़ी रही, जिस प्रकार से कोर्ट कचहरी के अंदर, इनके वरिष्ठ नेताओं ने पैरवी की, और जिस प्रकार से वर्तमान में इन्होंने मंदिर के निमंत्रण को ठुकराया, और आज ये फिर जिस प्रकार से अपने बयान जारी कर रहे हैं कि जो श्री राम बोलेंगे वो भूखे मरेंगे, तो बताइए आप कि अपने आराध्य का, अपने भगवान का नाम लेने वाले को रोजी रोटी मिलती है या भूखे मरते हैं? तो ये लगातार अधर्म की
लेकिन वो तो कह रहे हैं ना कि आराध्य के नाम पर भटका रहे हैं, वो बात रोजगार की कर रहे हैं, आप फिर आराध्य को ले आते हैं बीच में।
देखिए अर्पणा जी, रोजगार के ये सिर्फ बातें करते हैं। आज बताइए आप कि बेरोजगारी हटाना ये नारा किसने दिया था? ये इंदिरा गांधी जी ने दिया था, लेकिन क्या इनकी बेरोजगारी हटी? गरीबी हटाने का नारा इन्होंने दिया था, हटी? ये सिर्फ बातें करते, नारे देने का काम करते, काम इन्होंने कभी नहीं किया। आज ये ओबीसी के आरक्षण की बात कर रहे हैं, ओबीसी के आरक्षण की घोषणा करने का काम इन्होंने किया, और वहीं पर्दे के पीछे से जाकर कांग्रेस के प्रवक्ता ने जाकर और कोर्ट में याचिका लगा दी, उसको रोकने के लिए लगाई। घोषित प्रवक्ता थे पार्टी के, इनके घोषित महासचिव इनके पार्टी के थे, जिन्होंने इसको रोकने का काम किया। तो कांग्रेस ने सदैव फूट डालने का काम किया। जिस प्रकार से समाजवादी के हमारे विद्वान साथी ने कहा कि उन्होंने कहा कि जाति जनगणना समाज के समानता के लिए, अरे हम कहते हैं कि जाति जनगणना इन्होंने समाज में भेद डालने के लिए ये नारा दिया है कि हम जाति जनगणना कराएंगे।
नहीं, राहुल गांधी तो कह रहे हैं कि एक्सरे की तरह है जातिगत जनगणना।
आप मना कर दीजिए।
देखिए, ये राहुल गांधी जी के बारे में देश पूरा जानता है।
नहीं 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 अपर्णा जी, इनसे बोल दीजिए हम मना कर दें कि हम ओबीसी को आरक्षण नहीं देंगे और जाति जनगणना नहीं कराएंगे।
<laughs> राहुल गांधी जी के बारे में देश पूरा जानता है और ओबीसी को आरक्षण अगर किसी ने देने का काम किया है तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है, और ओबीसी को समान व्यवहार करने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है, और हमेशा कांग्रेस ने और विपक्ष ने ओबीसी को छला है।
आप मना कर दीजिए ना, हम जाति में अगर जहर घोल रहे हैं, आप मना तो करिए।
भूपेंद्र गुप्ता जी, आपका जवाब।
ये ऑर्डर है, ये ऑर्डर है 6 फरवरी का। 2 ओबीसी की डीन की सीट थी, वो भी आपने खत्म कर दी। 12 सामान्य को 2 थी, आपने 12 बढ़ा दी।
जी भूपेंद्र जी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग कितने झूठे और कितने धूर्ततापूर्ण बातें करते हैं। अदालत कह रही है, हाई कोर्ट कह रहा है कि हमने तो ऐसा कोई आदेश नहीं दिया, और जो है सरकार जो है तो उसी आदेश की झूठी व्याख्या करके और 3-4 साल से लोगों को बेवकूफ बना रही, और अभी भी बेशर्मी से कहे जा रहे हैं कि साहब जो है इनने याचिका लगाई थी, उनने याचिका लगाई थी, दुनिया जो है कि हमने कभी आदेश नहीं दिए ऐसे कि आप इसको रोकिए, उसको बोलो झूठ बोल रहा है हाई कोर्ट। बेशर्मी की भी हद होती है। इस सरकार में ये जो बातें करते हैं रटे हुए तोतों की तरह, जो वहां से नागपुर से आता है मसाला, उसके अलावा इनको आता क्या है? आज ये कह रहे हैं कि साहब राम मंदिर में का हमने जो है ठुकरा दिया। किसको बुलाया था राम मंदिर में? राम के भगवान में सबसे बड़ा आदर सबरी का होता है। राष्ट्रपति महोदया को आपने आमंत्रित किया था क्या उसमें? बताइए। आपका जो है शंकराचार्यों ने मना किया कि साहब ये गलत तरीके से ये काम हो रहा है, भगवान का जन्मदिन बदल दिया आपने। भगवान रामनवमी को जो है अवतरित हुए हैं, आपने उसके पहले ही जो है भगवान का बर्थडे चेंज कर दिया। आप जो है इस तरह की हरकतें पटक रहे हैं और इसके बाद कह रहे हैं इनने साहब जो है इनकार कर दिया। क्या हमारे लिए रुका हुआ था? आपने बीजेपी के आधे लोग, आपने जो है आमंत्रण भेजा आडवाणी जी को, साथ में चिट्ठी में नीचे नोट लिख दिया कि आप आना मत, आपकी तबीयत ठीक नहीं है। आपने इस तरह तो लोगों को अपमानित किया है और आप उससे बातें ऐसे कर रहे हैं कि जैसे आपने मुरली मनोहर जी को चिट्ठी में लिखा कि आप आमंत्रित हैं, रिकॉर्ड में रख लीजिए, मगर आपको आना नहीं है।
सार्वजनिक बयान दिए उसने, वो क्या नाम है उसका, वो कौन सा चंपक राय। तो ये जो बातें हैं, ये चीजें सार्वजनिक डोमेन में है कि आप लोगों को भगवान राम के अवतरण के अवसर को भी आप जो है लोगों को अपमानित करने का अवसर बना रहे थे। आपने किस किस को बुलाया? आपके कैबिनेट के मंत्री नहीं थे उसमें, आपने राष्ट्रपति महोदय को नहीं बुलाया, आपने सिलेक्टेड हिंदुस्तान की उन लोगों को बुलाया जिनके पास पैसा था। क्या अमिताभ बच्चन को आपने जो पलक पावड़े लेके भी बुलाया, वो राष्ट्रपति महोदय से बड़े थे? आपने क्यों नहीं बुलाया राष्ट्रपति महोदय को? आपने देश का अपमान किया, आपने शंकराचार्यों के साथ जो व्यवहार किया, वो व्यवहार सारे शंकराचार्यों ने खुल के कहा, चारों शंकराचार्यों ने। तो हिंदुस्तान का जो हिंदू है वो शंकराचार्य जी के साथ खड़ा होगा कि तुम्हारे साथ खड़ा होगा?
ठीक है पटेल जी, आपका जवाब, फिर आगे बढ़ती हूं मैं। पटेल जी, भूपेंद्र गुप्ता जी आरोप लगा रहे कि भगवान का बर्थडे ही चेंज कर दिया आपने, और उसके बाद फिर इस तरह के आरोप की कांग्रेस सहभागी है।
देखिए, भूपेंद्र जी को तो ये सौभाग्य में था नहीं, इसलिए उनके वरिष्ठ नेताओं ने
आपके तो सौभाग्य में आप क्यों नहीं गए? आप गए थे क्या सनतवर भाई? आप गए थे क्या, ये बता दीजिए।
इसको
आप बहुत भाग्यशाली हैं, आप गए थे क्या?
हमारा
आपको बुलाया था क्या आपकी पार्टी ने?
हमारा अवसर आएगा तो हम भी जाएंगे।
आप बहुत सौभाग्यशाली हैं, आप क्यों नहीं गए
मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट गई थी। जब मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट गई है, मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट गई है, अरे मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट गई है, अरे मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट गई है, मध्य प्रदेश की पूरी कैबिनेट गई है श्रीमान।
जरा, क्यों नहीं गए? आप तो बीजेपी में हैं और बड़े भाग्यशाली हैं, आते ही आपको जो है मंत्री पद का दर्जा मिल गया, तो आप क्यों नहीं गए जरा बताइए? आप क्यों नहीं गए ये तो बताइए।
और जब अवसर मिलेगा तो हम भी जाएंगे।
आप क्यों नहीं गए?
ठीक है ठीक है, बाकी
22 तारीख को गई थी आपकी
जब हमको
के दो और मेहमान भी
कैबिनेट,
अवसर मिलेगा, आपको तो
जुड़े हुए हैं, उनको शामिल कर लेते हैं।
22 तारीख को गए
अवसर दिया था,
ठीक है
थे क्या आप?
आपने तो अवसर खो दिया, आपको तो अवसर दिया था, आपको
युवराज, क्या दिखाई दे रहा है आपको कि अब ये भगवान श्री राम के इर्द गिर्द ही घूमती
आप बताइए आप
निमंत्रण दिया था,
रहेगी सियासत?
क्यों नहीं भाग्यशाली हैं?
आपने खो दिया, आप
अपर्णा जी,
आप गए थे 22
नहीं गए।
चर्चा का विषय
तारीख को?
देश की जनता के सामने आपकी पोल खुल गई।
था कि माननीय मुख्यमंत्री ने जो बयान दिया कि राहुल गांधी जी ढोंगी हैं, अब सब ने तू तू मैं मैं राजनीतिक तौर पे कर ली। मैं कुछ तथ्यों को रखना चाहूंगा, क्योंकि आपने मुझे विश्लेषक के तौर पे आमंत्रण दिया है। 1949 में जब प्रभु प्रकट हुए थे वहां, तो नेहरू जी थे जिन्होंने गेट पे ताले लगवाए। 1989 में राजीव गांधी थे जिन्होंने शिलान्यास करने की अनुमति वीएचपी को दी, और तो और सरयू के घाट से अपने चुनावी कैंपेन की घोषणा की। और पीवी नरसिम्हा राव ने तो अपनी पुस्तक अयोध्या 6 दिसंबर 1992 में यह तक लिखा है कि चोरी छुपे राजीव गांधी और उनके गुटों, उनके लोगों ने, गुर्गों ने वहां प्राण प्रतिष्ठान भी कर दिया था। ये मैं नहीं कह रहा, नरसिम्हा राव ने लिखा है। और उसके बाद जब आते हैं राहुल गांधी जी पे, तो कभी वो कहते हैं कि मुसलमानों की पार्टी है, कभी वो कहते हैं मैं जनेऊधारी कौल ब्राह्मण हूँ, कभी कहते हैं ये, कभी कहते हैं वो। तो ये जो बातें सारी, ये मुझे लगता है बड़ी ढोंगी बातें, इसका कोई सरपाव नहीं है। आप राजनीति करते हैं तो एक दूरी रखें। भाजपा अच्छी है बुरी है वो दूसरा चर्चा का विषय है, लेकिन भाजपा का स्टैंड राम जन्मभूमि आंदोलन से लेकर आज तक एक रहा। हम प्रभु राम का मंदिर बनाएंगे, तो उन्होंने जो कहा वो किया। और कांग्रेस कभी क्या कहती कभी क्या कहती। अंतिम में 30 सेकंड लेना चाहूंगा, दीपिंदर हुड्डा जी हो या कांग्रेस गुजरात के पूर्व अध्यक्ष जो रहे उनसे लेके ये विक्रमादित्य सिंह जो वीरभद्र जी के पुत्र रहे, हर नेता ने कहा है कि प्रभु राम हमारे आराध्य हैं और हम अयोध्या जाएंगे। तो पार्टी कुछ और कह रही है, नेता कुछ और कह रहे हैं, राहुल गांधी के साथ घूमने वाले सनातन को ध्वस्त करने की बात कर रहे हैं। तो ये कांग्रेस दिशाहीन होकर कहां जा रही है और क्या संदेश दे रही है? और कुछ ही दिनों पहले कमलनाथ जी का एक वीडियो वायरल हुआ था कि मुसलमानों के वोट हमको चाहिए, तो इनकी राजनीति कहां जा रही है आप खुद देखें।
ठीक है भूपेंद्र जी, आपकी बात पे कुछ कहना चाह रहे हैं। जी भूपेंद्र जी, भूपेंद्र जी आप दिख नहीं रहे, फ्रीज हो गए हैं। भूपेंद्र जी आ रहे हैं आपके पास वापस हम, कुछ टेक्निकल ग्लिच है शायद। हाँ सुन पा रहे हैं भूपेंद्र जी आप मुझे? ठीक है यश भारती जी आप जवाब दे दीजिए। जी
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग लगातार मंदिर की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं सरकार की जो जिम्मेदारी है, सरकारी दल की जो जिम्मेदारी है, उस पर जवाब नहीं देते, झूठ परोसते हैं। मैंने तो इनको तारीख बता करके इनके विज्ञापन की बात बता दी, क्यों ओबीसी का अधिकार छीना, कोर्ट की बात बता दी, वो छीना, उस पर कोई बात नहीं कहना चाहते। वो शशांक शेखर जिसके रहते ये गुमराह किया है, जिसने कोर्ट के आदेश की अवहेलना करते हुए गुमराह करते हुए सामान्य प्रशासन को दिया, आज वो भारतीय जनता पार्टी का सक्रिय सदस्य है, तो उसको क्यों भारतीय जनता पार्टी रखी हुई है?
नहीं, किसने गुमराह किया, किसने गुमराह किया?
तो स्पष्ट है कि ओबीसी के अधिकारों से वंचित करने के।
यश भारती जी एक मिनट, क्या कह रहे हैं आप?
शशांक शेखर जो महाअधिवक्ता थे, जिन्होंने कोर्ट के ऑर्डर के साथ में हेराफेरी करके सामान्य प्रशासन विभाग को दिया और सामान्य प्रशासन विभाग ने ये सारे विभागों को दिया।
जी उस समय जब दिया, जब महाअधिवक्ता के तौर पर दिया, तब वो कौन सी पार्टी में थे?
दूसरी बात, मेरी, वो किसी पार्टी में नहीं थे, वो समय सरकार के महाधिवक्ता थे और आज वो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं, जहां आज गुमराह की।
सरकार के महाअधिवक्ता थे जी। नहीं, और पहले कांग्रेस के मेंबर थे ना
दूसरी बात, ये बार बार बात हो रही है अपर्णा जी, ये बार बार बात हो रही है कि मंदिर के आमंत्रण की बात हुई, मंदिर के आमंत्रण की बात हो रही है, जेपी नड्डा जी नहीं गए, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी नहीं गए, राजनाथ सिंह जी नहीं गए, जितने भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान और पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष है वो नहीं गए।
जी।
तो जो आरोप कांग्रेस के लिए, अन्य दलों के लिए, वही आरोपी भारतीय जनता पार्टी है।
ठीक है ठीक है, मतलब कम से कम एसपी का तो क्लियर स्टैंड है, जाति के जनगणना को लेकर आप रुके हुए ना।
और अगर उन्हें आमंत्रण नहीं दिया गया, दूसरी बात,
यश भारती जी लौटूंगे, देखिए डॉक्टर शर्मा वेट कर रहे हैं बहुत देर से, अब तक उनके पास मैं एक बार भी नहीं गई हूँ, लौट रही हूँ आपके पास सर।
दूसरी मोहन यादव जी की जो बात है,
डॉक्टर शर्मा आपके पेशेंस को धन्यवाद। जी सर बताइए।
देखिए अपर्णा जी, भारतीय जनता पार्टी जब से बनी है, या यूं कहें कि जनसंघ जब से है, उसका स्टैंड क्लियर है।
कि वो राम मंदिर निर्माण के आंदोलन में शरीक रही, चाहे सत्ता में रही हो या सत्ता के बाहर रही हो। तो अगर election में जाने से पहले उस मुद्दे पर वो लोगों को आकर्षित करने का प्रयास करती है तो ये उसका एजेंडा है, इसलिए उसको गलत तो कभी नहीं कहा जा सकता कि वो गलत डायरेक्शन में जा रही है। अब उसी बीच अगर अपोजिशन पार्टी, विशेषकर कांग्रेस को देखा जाए, कांग्रेस एक सेकुलर पार्टी मानी जाती है और वो किसी एक धर्म में बिलीव ना करते हुए सभी धर्मों का सम्मान करने वाली पार्टी जानी जाती है। ऐसे में वो एक किसी धर्म पर फोकस करती है तो ये माना जाएगा कहीं ना कहीं वो चुनाव यानी
सर, सम्मान कर रहे उसमें कोई मना नहीं कर रहा है ना, बात आती है जब आप भावनाओं को आहत करते हैं और यही मौका मिल जाता है वहां पर बीजेपी को।
नहीं, देखिए, तो होता क्या है कि कांग्रेस का ये समझ में आने लगता है ना कि election मोटिवेटेड मूव है उसका, इसलिए कांग्रेस को भारतीय जनता पार्टी को घेरने को उसको मौका मिलता है। अब राम मंदिर में
तो आप ये कह रहे हैं कि इस तरह के बयान कांग्रेस का election मोटिवेटेड मूव है और इससे फायदा होगा क्या कांग्रेस को?
नहीं, कांग्रेस को देखिए, भारतीय जनता पार्टी की लाइन स्पष्ट है, क्योंकि उससे 2014, 2019 में आपने देखा कि जिस
नहीं, वही तो बीजेपी की तो पिच क्लियर है, हिंदुत्व, सनातन, और जो भी इस पिच पर आएगा तो वो तो मुंह की खाएगा ही खाएगा। ये तो हम लगातार देख रहे हैं रिजल्ट इसका।
अपर्णा जी, इस स्टैंड पर कांग्रेस हो या दूसरी अपोजिशन पार्टीज हो, उनको इसका बेनिफिट नहीं मिला। आपने देखा होगा, मध्य प्रदेश का उदाहरण लेते हैं, मध्य प्रदेश में कमलनाथ इस चुनाव से पहले यानी असेंबली election से पहले सॉफ्ट हिंदुत्व की लाइन पर जबरदस्त चल पड़े थे, लेकिन आपने देखा कि उनको केवल 66 सीट्स मिली और भारतीय जनता पार्टी उसके उलट 163, जहां राम मंदिर का चर्चा भी आया, हिंदुत्व का एजेंडा भी चला।
बिल्कुल वही वही जी,
तो जो पब्लिक है देश की, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में अपने उस हित को जिसको वो मानती है कि राम मंदिर का निर्माण करने वाली पार्टी है, उसकी तरफ जाने का ज्यादातर जो एविडेंसेस हैं वो दिखाई देते हैं। तो इससे कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी इस स्टैंड पर क्लियर है। मोहन यादव जी की देखिए, मोहन यादव जी का स्टैंड क्लियर है क्योंकि वो संघ की पसंद है। दूसरी सेंट्रल लीडरशिप ऑफ बीजेपी जिस लाइन पर चल रही है, उनके जो बयान आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं अपनी पार्टी लाइन पर आ रहे हैं। और आने वाले लोकसभा चुनाव कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर कॉन्सिक्रेशन इवेंट को अपना एक मुख्य मुद्दा बनाते हुए कांग्रेस को उस मुद्दे पर घेरेगी जिसमें उसके दो लीडर्स जो इनवाइटेड थे, इनवाइटेड होने के बाद नहीं गए, इसलिए उसको एक बड़ा मुद्दा इस रूप में देखेगी कि कहीं ना कहीं वो राम मंदिर बनने के निर्माण में उनकी इच्छा या नहीं दिखाई दी, जिसके कारण उसको एक बड़ा स्टैंड भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस के खिलाफ मिल गया है।
ठीक है, ठीक है, समझ गए सर। कांग्रेस के प्रवक्ता भूपेंद्र गुप्ता जी नहीं अभी जुड़े हुए हैं हमारे साथ, अगर वो होते तो ये जवाब मैं उनसे ले लेती। लेकिन यश भारती जी, जो आप बात कह रहे थे उसके साथ ही जातिगत जनगणना, ओबीसी के हितों की बात लगातार आप लोग कर रहे हैं, एसपी कर रही है, लेकिन राहुल गांधी का आज एक बयान सामने आया है जहां पर वो ये कह रहे हैं कि हिंदुस्तान को एक्सरे की आवश्यकता है और वो एक्सरे है जातिगत जनगणना।
क्या इस बयान के साथ रहेगी एसपी?
नहीं, हमारा तो शुरू से ही बात है ना, मैंने तो आपके पहले प्रश्न पूछने से पहले ये बात कर ली कि 10% 15% देश में नॉर्मल है, बाकी सबके एबनॉर्मल है। तो अगर एबनॉर्मल है तो किस स्थिति में है? सामाजिक है, शैक्षणिक है, आर्थिक है, इस बात की गणना होनी चाहिए और वो जातीय जनगणना के माध्यम से ही हो।
नहीं, क्या आप मानते हैं क्या एक्सरे की आवश्यकता है देश को?
जातीय जनगणना में केवल यह गणना नहीं होगी कि आपकी जाति क्या है अपर्णा जी, आपकी शैक्षणिक स्थिति क्या है, आपकी सामाजिक स्थिति क्या है, आपकी आर्थिक स्थिति क्या है, ये भी चीजें निकलेंगी, उस आधार पर योजना बनेगी। अभी जो योजनाएं काम कर रही हैं वो धरातल पर काम नहीं कर रही। मैंने आपको विज्ञापन का उदाहरण बताया। दूसरी बात, अभी हमारे भारतीय जनता पार्टी के साथी एक बात कह रहे थे कि गोली चलाने वालों के साथ में congress party है। आज अयोध्या मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा जी, वो गृह सचिव रह चुके हैं और गृह सचिव रहते हुए अभी उन्होंने बयान दिया जब मंदिर निर्माण चल रहा था कि गोली चलाने का काम लोकल एडमिनिस्ट्रेशन बॉडी का निर्णय था, कलेक्टर और एसपी का था। जिस तरीके से माहौल खराब हो रहा था, कोर्ट के निर्णय के अनुसार काम हो रहा था, सारी चीजें हम लोगों ने उस तरीके। दूसरी बात, मोहन यादव जी यादव समाज के कार्यक्रम में लखनऊ शामिल होने जा सकते हैं, लेकिन मध्य प्रदेश की राजधानी में दो दो बड़े काम हो गए। यादव समाज का सबसे बड़ा संगठन, 100 साल पुराना संगठन अखिल भारतवर्षीय यादव महासभा, उसकी स्वर्ण जयंती का राष्ट्रीय अधिवेशन भोपाल में हुआ, उसमें शामिल नहीं हुए। राजधानी भोपाल का एक बड़ा संगठन राजधानी यादव समाज का प्रतिभा सम्मान कार्यक्रम और परिचय सम्मेलन, उसमें शामिल नहीं हुए। लखनऊ जा सकते हैं। जैसा कि अभी वरिष्ठ पत्रकार ने, राजनीतिक विश्लेषक ने कहा कि संघ के एजेंडे पे चल रहे हैं, वो जो संघ का एजेंडा है उस पर चलेंगे।
ठीक है, आप ही की बात सर, दो आखिर के 2 मिनट है, भूपेंद्र सर आ गए। भूपेंद्र जी आप उसको कुछ कहना चाह रहे थे सर?
पर्ची निकलेगी, पर्ची पढ़ करके बोलेंगे, पर्ची पे काम करेंगे।
दो आखिर के 2 मिनट है प्लीज। हाँ भूपेंद्र जी, भूपेंद्र जी आप तक आवाज पहुंची मेरी? गुप्ता जी?
हेलो
जी सर, आप उस पर कुछ कहना चाह रहे थे जी, अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए।
जी, नहीं मैं बोल रहा हूँ, मुझे मुझसे सवाल किया है क्या?
सर जब लास्ट टाइम आप डिस्कनेक्ट हुए थे तो आपने हाथ उठाया था कुछ कहने के लिए, वही मैं बात पूछना चाह रही थी आपसे।
मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये जो भारतीय जनता पार्टी से आप जिन लोगों को बुलाते हैं, इनसे कहिए कम से कम अदालतों के जो है चीजों का हेरफेर नहीं करा करें, किसी दिन इन पर मुकदमा लग जाएगा। इनके जो है, इनका जो सॉलिसिटर जनरल है, एडवोकेट जनरल, उसने खुद ये सरकार को लिखकर दिया है कि मैं एक साल बाद कि मैं जो है निर्णय को, अदालत के फैसले को गलत समझ गया था। वो एक पर्टिकुलर परीक्षा के बारे में फैसला दिया गया था और इन्होंने पूरे प्रदेश पे लागू कर दिया। बदनीयती किसकी थी, इसका जवाब दें। सनब्बर पटेल पढ़ के आना चाहिए इनको। ये अदालतों के बारे में भी उल्टी सुल्टी बातें कर लेते हैं, उसका हेरफेर कर लेते हैं।
ठीक है सर, पटेल जी सुन लिया होगा आपने गुप्ता जी को, इतना ही समय था मेरे पास, नहीं तो आपका मैं रिएक्शन जरूर लेती।
एक मिनट। और दूसरी चीज, मैं आपसे हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूँ कि राजनीतिक
फिलहाल ठीक है भूपेंद्र जी, आप बीच में डिस्कनेक्टेड हो गए सर, समय थोड़ा निकल गया। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए मध्य प्रदेश की महा डिबेट में। और तो क्योंकि देखिए सियासत है तो यहाँ पर बयानबाजी होती रहेगी, तो चुनाव नजदीक है, चुनाव का मौसम है, तो ऐसे में बयानों की बारिश होना तो तय है। खबरों के लगातार जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।